आप लोग देखते हैं कि हर साल उन्नीस नवंबर को विश्व शौचालय दिवस के रूप में मनाया जाता है। और देखिए, इस तरह का कोई दिवस मनाया जाता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा, क्योंकि आप देखते हैं कि एग्जाम में इससे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि पहली बार कब मनाया गया था, इसे मनाने का उद्देश्य क्या होता है और इसका इस साल की थीम क्या रखी गई है, विषय क्या रखा गया है। इस तरह के कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ देखने को मिलते हैं। और आप देखते हैं कि जब से नई सरकार आई हुई है, विश्व शौचालय और आप देखिए स्वच्छता की ओर विशेष ध्यान दे रही है और इसके लिए कई योजनाएं भी सरकार की तरफ से लाई गई हैं। और देखिए, इस तरह के आप लोग किस भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे सिविल सर्विस हो, स्टेट PCS हो। स्टेट PCS जब बोलते हैं तो आप देखते हैं M P P S C, Bihar P C S, Chhattisgarh, Uttar Pradesh P C S हो गया। वन डे एग्जाम हो, आप देखते हैं कि सेंट्रल लेवल पर तमाम एग्जाम होते रहते हैं, ssc, Bank, Railway. इसी तरह राज्य में आएंगे तो स्टेट लेवल पर भी आपके तमाम एग्जाम होते हैं, शिक्षक भर्तियां होती रहते हैं, कांस्टेबल के होते रहते हैं, दरोगा के लिए होते रहते हैं, जेल प्रहरी, पटवारी के लिए होते रहते हैं। तो इनमें भी इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। लोगों को स्वस्थ रखने और स्थायी स्वच्छता के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने हेतु प्रत्येक वर्ष उन्नीस नवंबर को विश्व शौचालय दिवस मनाया जाता है। एक तो आपसे यही पूछ लेगा कि विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है, तो उन्नीस नवंबर को। क्यों मनाया जाता है, इसका उद्देश्य क्या है? लोगों को स्वस्थ रखे और स्थायी स्वच्छता के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाई जा सके। और दो हज़ार बाईस की थीम क्या रखी गई है? आदर्श को दृश्य बनाना इस बार की थीम रखी गई है। और इसकी अगर हम लोग बात करें, विश्व शौचालय दिवस वर्ष दो हज़ार तेरह से प्रतिवर्ष मनाया जाता है, तो कहने का मतलब है कि दो हज़ार तेरह से शुरू हुआ था। तो यहाँ ये भी आप लोगों को एक पॉइंट याद रखना है। अब बात आती है कि इसके उद्देश्य की, तो यह है वैश्विक स्वच्छता संकट से निपटने और सतत विकास लक्ष्य छह दो हज़ार तीस तक सभी के लिए स्वच्छता और जल हासिल करने हेतु कार्रवाई करने के बारे में है। और इस वर्ष का विषय इस बात की पड़ताल करता है कि अपर्याप्त स्वच्छता प्रणाली कैसे मानव अपशिष्ट को नदियों, झीलों, मिट्टी में फैलाती है और भूमिगत जल संसाधनों को प्रदूषित करती है, और इससे आप देखते होंगे कि कई बीमारियां फैलती हैं।
भारत के दृष्टिकोण की बात करें, उपलब्धियों की बात करें तो इस वर्ष जल शक्ति मंत्रालय और स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत पूरे ग्रामीण भारत में स्वच्छता दौड़ का आयोजन कर रहा है और एस बी एम जी को दुनिया के सबसे बड़े व्यवहार परिवर्तन कार्यक्रम के रूप में मान्यता प्राप्त है। और जब पूरे देश ने वर्ष दो हज़ार उन्नीस में खुले में शौच मुक्त राज्य ओ डी एफ का दर्जा हासिल कर लिया कर लिया, तब भारत सुरक्षित स्वच्छता तक पहुंचने से संबंधित S D G six point two पहले ही हासिल कर चुका है। अब यह ओ डी एफ प्लस स्थिति हासिल करने के लिए अपने प्रयासों की ओर अग्रसर है। और जो आपके देखिए सतत विकास लक्ष्य है ना, इसके बारे में आप लोग याद रख लीजिएगा। ये आप देखिए प्रीलिम्स में पूछ लेता है, मुख्य परीक्षा में आंसर राइटिंग आप लोग कर रहे होंगे तभी वहाँ इन पॉइंटों का उपयोग होता है, या आप देखिए निबंध लिख रहे होंगे तो वहाँ भी इनका उपयोग होता है, तो जरूर आप लोग देखिएगा। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण की अगर हम लोग बात करें तो आप देखते हैं कि दो हज़ार चौदह में जल शक्ति मंत्रालय द्वारा सार्वभौमिक स्वच्छता कवरेज करने के प्रयासों में तेजी लाने और स्वच्छता पर ध्यान केंद्रित करने के लिए लॉन्च किया गया था और मिशन को राष्ट्रव्यापी अभियान जन आंदोलन के रूप में लागू किया गया था और जिसका उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में खुले में शौच को समाप्त करना था। और इसमें आप देखिए लोगों ने भी बढ़ चढ़ कर भागीदारी ली और इसी के कारण हम लोग इसमें सफलता भी पा पाए। स्वच्छ भारत मिशन चरण फर्स्ट को देखें तो दो अक्टूबर भारत में दो अक्टूबर दो हज़ार चौदह को स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण की शुरुआत के समय ग्रामीण स्वच्छता कवरेज अड़तीस दशमलव सात प्रतिशत दर्ज की गई थी और इस मिशन के अंतर्गत दस करोड़ से ज़्यादा व्यक्तिगत शौचालयों का निर्माण किया गया और जिसके परिणाम स्वरूप सभी राज्यों के ग्रामीण क्षेत्रों में स्वयं को दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को ओ डी एफ घोषित कर दिया गया। और भारत सरकार की तरफ से आपने देखा होगा कि ग्रामीण शौचालय आप देखते हैं कि योजना आई हुई थी, उसके तहत बारह हज़ार कहीं आप देखिए और ज़्यादा पैसा दिया जाता था, तो उन्हीं की बात हो रही है। सरकार भी चाहती है कि आप अपने घर में ही आप देखिए बनवाएं शौचालय। अगर स्वच्छ भारत ग्रामीण ग्रामीण सेकेंड चरण की बात करें, द्वितीय चरण की, तो आप देखेंगे द्वितीय यह चरण एक के तहत प्राप्त की गई उपलब्धियों की स्थिरता और ग्रामीण भारत में ठोस, तरल और एवं प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन के लिए पर्याप्त सुविधाएं प्रदान करने पर जोर देता है। और स्वच्छ भारत ग्रामीण चरण सेकंड को दो हज़ार बीस इक्कीस से दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक की अवधि के लिए एक लाख चालीस हजार आठ सौ इक्यासी करोड़ रुपए के कुल परिव्यय के साथ एक मिशन के रूप में कार्यान्वित किया जाएगा। ओ डी एफ प्लस के एस एल डब्ल्यू एम घटक की निगरानी निम्नलिखित चार संकेतकों के आधार पर की जाएगी। एक कौन कौन से? प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन, जैव अपघटित ठोस प्रबंधन, अपशिष्ट प्रबंधन और जिसमें पशु अपशिष्ट प्रबंधन शामिल है, धूसर जल प्रबंधन, मलयुक्त कीचड़ प्रबंधन।
और शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्यों की बात करें तो आप देखेंगे शीर्ष प्रदर्शन करने वाले पांच राज्यों में तेलंगाना, तमिलनाडु, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश हैं, जहां अधिकतम गांव को ओ डी एफ प्लस घोषित कर दिया गया है, ओ डी एफ प्लस घोषित कर दिया गया है। अब आप लोग बार बार देख रहे होंगे कि ओ डी एफ क्या है, ओ डी एफ हर बार चर्चा में आ रहा है। तो आप देखेंगे कि ओ डी एफ मतलब ओपन ओपन डिफिकेशन फ्री, यानी कि खुले में शौच मुक्त घोषित करना। और ये गांव अपने ओ डी एफ स्थिति को बनाए बनाए हुए हैं और ठोस या तरल कचरे के प्रबंधन के लिए प्रणाली मौजूद है और वे अपने अपनी स्वच्छता या, यात्रा जारी रखेंगे, क्योंकि वे अपने गांव को स्वच्छ, हरा भरा और स्वस्थ बनाने के लिए दिशा में काम कर रहे हैं। तो उन्हीं को एक तरह से आप देखेंगे ओप, ओपन डिफिकेशन फ्री कह देते हैं इसे, ओ डी एफ को। चलिए, तो इस तरह का कोई भी दिवस रहता है तो देखिए आप सभी जानते हैं कि उसे मनाने का कोई ना कोई तो उद्देश्य होता है और ऐसी भी तो एक तिथि होती है जब से वो शुरू होता है, एक उसकी थीम रख दी जाती है। तो उन सब के बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास जरूर रखा करिएगा।